अब एक फोन घुमाओ घर पर सामान पाओ अब बाजार जाकर ही रासत खरीदने की क्या है जरूरत जब ओई माट है आपके लिए तैयार ओई माट के मोबाईल एप वबेफ साइट से करें खुल कर खरीदारी पाएं होम डिलिवरी संपर्क करें 8340371787 7325-052437 GS News पर चल रहे प्रशन उत्तरी प्रतियोकता में आज का सवाल किस राज सरकार ने आठवी से बार्वी तक के छात्रों को ओनलाइन पढ़ाई के लिए मुप्त टैबलेट देने की घोशना की है एज हारकंड बी बी हार सी हर्याना या डी केरल वीडियो को रोक कर अपना जबाब कमेंट बॉक्स में जरुड़नें भागलपूर एससपी से फोन पर बातचीत का रिकॉर्ड महला एंस्पेक्टर नेकिया वाइरल एसपी को मिला जाँच का जिम्मा कारवाई थै भागलपूर में जिला प्रसासन सभी से कोवीड उनीस की रोकताम के लिए कारगर मास्क का उप्यो करने की अपील कर रहे है वही मास्क नहीं पहनने वाले लोगों से पुलिस जुर्माना भी वसुल रही है इसी कड़ी में मास्क अवियान की सगन जाच के लिए पुलिस की एक विसेज टीम बनाई गई इस टीम की निगरानी खुद सस्पी आसिस भारती कर रहे हैं यही नहीं उन्होंने उक्त टीम को रोजाना करीब 10 से 15 हजार रुपए जुर्माना वसुलने का लक्ष भी दिया है इसी करम में मास्क अवियान में ला परवाही के करण स्पी आसिस भारती ठीम में सामें महिला इंस्पेक्टर स्वपलील तूल तब पकड़ा जब महिला इंस्पेक्टर स्वपलील स्वपलील ने मोबाइल पर हुई बाचीत का ओडियो वाइरल कर दिया तगरीवन 2 मिनट 29 सगेंड के इस ओडियो में स्पी आसिस भारती ने महिला इंस्पेक्टर स्वपलील सरन की सिथिलता पर उन्हें पहले नसियत दी है इसके साथ ही स्पी ने महिला इंस्पेक्टर को ठीक से कारी नहीं करने पर सक्त कारवाई करने की चेतावनी भी दी है वहीं पुलिस बिभाग के अनुसार बिना अनुमती के वरिष्ट अधिकारी की बात को रिकॉर्ड करना और वाइरल करना अनुसासन हिंता की सरेनी में आता है हलाकि इन सब के बीच उक्त वाइरल ओडियो की सतता के पूस्टी जीयस नियूस किसी परकार से नहीं कर रहा है जो कि हमको लगता है दो घंटा के अंदर यह हो जाना चाहिए आठ घंटे का भी मिनिमम जो ड्यूटी जो होता है यह तो हमको नहीं लगता है आठ घंटे में तो आदमी दस जार पार करा देगा लेकिन शुरू से लेकर करके आपका यही है बना लियां कि इससे ज्यादा मेहनत नहीं करना है नवगच्या का एक मात्र ऐसा स्थांग जहां साधी विवाह मनाने का है संकूर्ण समधान होटल पुड प्लाजा के सोना ओपन मेरिस गाडन नवगच्या का सबसे सस्ता और सबसे उत्तम व्यवस्ता के साथ जहां उपलब्द है एसी ननेसी कमरे मंडप बूफे काउंटर ह आईटी, डीजे फ्लोर, रोटेशन लाइट के साथ सभी आधोनिक विवस्ता आपके लिए आईए आपका इंतजार है होटल फुड प्लाजा के सोना मेरिस गाडन जिरो माइल नवगच्या भागनपूर संपर्क सुत्र 96619048177992499821 नवगच्या आग्यात महिला के सब की हुई पहचावन, विसाय टोला की है महिला, हत्यारों की गिरपतारिय वो मुआब्ये की मांग को लेकर आक्रोसित लोगों ने दो घंटे तक किया स्टेशन रोट जाँ नवगच्या प्रकण मुख्याले परिसार इस्तित निर्माना धीर मन्रेगा भवन से सुंबार को बरामद हुई 40 वर्षिय महिला की सब का पहचावन मंगलवार को हो गई है मृतक महिला की पहचावन, नवगच्या के राजणर कॉलिनी के विसाय टोला निवासी सुनिता द महिला के सब मिलने के बाद परिजनों ने हत्यारों की गिरपतारी एवं मुआबजे की मांग को लेकर देर साम नवगच्या स्टेशन रोड में सब रखकर सड़क को जाम कर दिया इस दोरहन परिजन ने टायर जला कर प्रदर्शन सुरू कर दिया एवं पुलीस प्रसासन के बिरोध में जम कर नारे बाजी की उगर भीर नोगच्या पुलीस मुर्दाबाद के नारे लगा रहे थे परिजनों ने दोसियों के खिलाब सक्त कारवाई किये जाने की मांग की है स्टेशन रोड के जाम होनी की सुचना मिलते ही मौके पर पहुंची नोगच्या पुलीस उगर लोगों को समझाने में जुटी रही लेकिन अस्थान या पुलीस की बात को मानने के लिए परिजन तयार नहीं हुए जब आक्रोसित परिजन को समझाने में पुलीस भी फलो गई तो डियस्पी मुख्याले असरार एहमद वहां पहुंचे जहां उन्होंने आक्रोसि लोगों ने जाम को हटाया इस दौरान करिक दो घंटे तक इस स्टेशन रोड पूरी तरह जाम रहा कर दो जाने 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 आए किसे सिंथु नाम का लड़का तो उसे से बात कर दो कर दो अगाए तो साल हो गया पापा पैंगलोर में गया है कमाने के लिए जाता है कब गया है अच्छा कब निकली थी घर से मम्मी परसो मम्मी भी निकली थी साथ वजे सुबा में बताई थी कुछ नहीं कुछ ने बोले किसे पता चलागी थी कुछ ने बोले थी कुछ ने बोला की जाते हैं रुमर नुम कलरका था वोड़ा थी के पास जा रहे हैं पैसा लेने का बोली मम्मी को मेरी चाची को बोली थी किसे पता चलागी मेरी मम्मी को बोला है किसे पता चलागी मेरी चाची को मेरी मम्मी जा रहे थी करें कि खान ना चाली साल की महला कुछ चाहते हैं किस तरह का इसाफ चाहते हैं हमको पुरा जाच इसका एसका पकरिए उसको यहींच तो यहीं चाहिए तो बोल कर जाया है उसका को सुरिए क्या कर गया है उसका हुआ पैसा है काउंडर दो तेड़ तो वहां हुआ है मुवाईनी जोकार मुवाई और हमकार रूमन मुवाईन। वेत बात पर्चल यह रात। सक्सकी तर्चल छंदॉड़ सेखने हं मुवाईन। मुवाईन तर्चल थोरी नीमें फैसेब ऐना मुवाईन। अज आम लगाते हैं किस तरह से समझता हुआ समझाया गया समझावता नहीं इसमें एक केस दर्ज किया गया था अन्नोन बडर केस और 302 सेक्षन और 201 IPC का था वह दर्ज है उसका नुसंदान भी उसका नुसंदान भी स्टार्ट हो गया उसी केस होते ही और इस जो भी प्रोसे सब्सक्राइब का था वह भी हुआ था प्रोस्पाटम किया था उनसे भी पूछ पास्टिया सब लोग हम लोग ने ठीक और जो इस दिशाब आगे बरना है इनका पोट्रेस था मौपजा का तो जब केस हुआ ती सुप्रविजन के साथ ही मौपजा डीम साहब का चला जाए और जो अनुसंधान का उस बिंदू पर हर बिंदू पर जाच हो रहा है वो पब्लिक को ये किसी पड़िवार को पताने से कल ब्रीट जो है के सिलीप कर सकता है इसलिए वो सेक्रेट है अनुसंधान और जो उसी के विरोध में था आगे निक्वींस करके उसको आपको डेट पहला तो राजिंदर कॉलनी के बगल एक डोला की है इसका लगता है संजु संजु देवी है ना इसके हस्बेंट भी दो दिन पहले बंगलोर गया वहां काम करते थे बच्चा छोटा-छोटा है ठीक तो सब अनुसंधान हर बिंदू पर है कब घर चे निकली ठीक नहीं कहा इसी से त्यहत है केस तो माबजा सरकार के तरफ से ही है वो मिल जाएगा वो पेपर लगके आज चला जाएगा जिला दिकारी बहुत है भागल पूर को और पैसा उसको मिलेगा ठीक नहीं करवा दिया नवगच्या मूरली के समीप लूट की घटनाओं को अन्जाम देकर बाइक से भाग रहे हतियार बंद अपरादी को तेतरी के ग्रामिनों ने दबोचा ग्रामिनों द्वारा पकड़े गए अपरादियों को नवगच्या पुलिस को सवब दिया गया इस दोरोन ग्रामिनों ने अपरादियों की जमकर धुनाई कर दी जिससे दोनों अपरादी गंभी रूप से घायल हो गए गिरपतार अपरादी की पहचान आगलपूर जिले क मुहमद इद्रीस के रूप में की गई वहीं पकड़े गए अपरादियों के पास से बिना नंबर वाली नई यमहा एफजेड एक्स बाइक साथ दसमलब छे पांच एमेम के दो देशी पिस्टल साथ जिन्दा कार्टूस एक खोखा दो मोबाइल जिसमें एक मोबाइल लू नवगच्या चोरी के समवन के साथ तीन अपरादी को परवत्ता पुलिस ने किया गिरपतार नवगच्या के परवत्ता थानाच्षित के गरिया गौमिस निवार को चमकलाल मंडल के पुत्र मनोज मंडल के यहां देरात को चोरी की घटना को अंजाम दिया गया था जिसमें नगत 12,000 रुपे वो इलक्ट्रोनिक्स उपकरन को चोर चुरा कर ले गया था गरिया निवा से गरबतार कर लिया है जिसके बताई निसान देही पर उसके दो साथी गरिया निवासी जोतिजदास के पुत्र संतोस कुमार उर्प, मंतोस कुमार और मुहनी यादव के पुत्र अंकुस कुमार को उसके घर से गरबतार कर लिया गया जिसके बाद तीनों चोरों की तलासी लेने के बाद रुपेस यादब के पास से परवत्ता पुलिस ने नगत बारह हजार रुपए और इलक्ट्रोनिक समानों को भी बरामत किया है परवत्ता थाना देश्रामचर यादब ने बताया कि 19 तारिक को रुपेस यादब के द्वारा गरिया में चोरी की घटना को अंजाम दिया गया था जो दुकान में लगे CCTV पुटेज में चोर का वीडियो रिकॉर्ड हो गया CCTV पुटेज के अदार पर छापे बारी की गई जिसमें तीन लोगों को गिरबतार किया गया है करपिया ध्यान दें कि अब खबर एक मिनट के बिग्यापन के बाद प्रारंब होगा अब आपके सहर नवगच्या में पहली बार फ्लैक्स बैनर प्रिंट हाथो हाथ पाए फ्लैक्स प्रिंट, लाइट बोर्ड, रेडियम बोर्ड, नैम प्लेट, नमबर प्लेट, ग्रेनाइट मारवल पत्थर पर खुदाई के लिए संपर्ट करें विनायकाच गौशाला रोड पुरानी गैस ओफिस के सामने नवगच्या मोबाईल बहत्तर पंचानबे आट सो दीश साथ सो तेहत्तर तेर नवगच्या खाने में चाहिए टेस्ट तो सुन्दरम है बेस्ट घर पर मंगवा कर खाएं सुन्दरम का खाना सभी तरह के फास्ट पूड जैसे रॉल, चौमीन, मोमोज, विर्यानी, नूडल्स, सभी तरह के चाइनीज पूड के लिए ज़रूर बढ़ारे सुन्दरम फास्ट पूड, राजेंद्र कुलोनी, मोर, स्टेशन के सामने नवगच्या इसमाहिलपूर हत्याकांड के आरोपी को किया गिरफतार इसमाइलपूर पुलिस ने हत्याकांट के आरोपी थनाचित के कमला कुनिवासी चंकिसोर यादव, राकेस यादव एवंकारे लाल यादव को गिरपतार कर लिया है इसमाइलपूर पुलिस ने तीनों को माया गंज़ स्पताल से गिरपतार किया है मालूमों कि पिछले दिनों इसमाइलपूर बिचली दियारा में दो अपरादी गिरों में हुए मुठवेर में सागर यादव की हत्या हो गई थी जबकि चार लोग बोली लगने से गाहल हुए थे इस मामले में तीनों नामज़द अव्योक्त था मंगलवार की साम कदवा के मिलन चौक समीप एम्बूलेंस के धक्के लगने से एक बालग गिरकर गंभी रूप से चोटिल हो गया अस्ताने लोगों ने बताए कि बेलसंडी कदवा निवासी अक्तर नदाप का बेटा सानवाज नदाप बारवर्सी अपने मा के साथ कदवा के मिलन चौक समीप गया वा था जहां से लोटने के समय जैसे ही सानवाज पोरलें सरक पर चढ़ा कि नौगच्छा जीरो माईल की तरफ तेज रफ्तार से जा रहे एक अग्यात एंबूलेंस ने ठोकर मार दिया ठोकर लगते ही बालग गिरकर चोटील हो गया जहां सानवाज के सरवा हाथ में चोट लगने से वजखमी था चोट पर मौझूद ग्रामिनों ने बालग को उठा कर अस्तान या चिकित सक के पास पहुंचाया जहां देरात तक बालग की स्तिती ठीक बताया जा रहा था स्वन वेवसाई से रंगदारी मांगनी के मामले पर मतरापूर बजार पहुंच मिले बिधायक इंजिनियर सैलेंद्र भवानी पूर नारहिन पूर थानाचित के मतरापूर बजार में सुमवार को दिन दाहरे हतियार बंद अपरादी ने सोनू जोलर्स के संचालक सोन वेवसाई अनत पौददार से मार पिट कर चार लाग की रंगदारी की मांग मामले में शोन वेवसाई अनत पौददार से मतरापूर बजार पहुंच जोलरी के दुकान पर बिधायक इंजिनर सैलेंद्र ने जानकारी मांगी जिसमें वेवसाई ने जानकारी देते हुए बिट्टू यादव सिट्टू यादव साहित तीन अग्यात के खिलाप प्राथमी की द कि हम 2010 से 15 में भी विधायक थे उस वक्त भी अपराधी से कोई समझ होता हमने नहीं किया और अपराधी मेरा नाम सुन के ही भागता था अब फिर हम और सभी का सिरवाद से जनस्वयोग से विधायक बने हैं तो मेरा फर्ज बनता है कि हमारे किसी भी लोगों का अगर सोशन क करेगा अपराधी या धराएगा धमकाएगा तो उस अपराधी को या तो भीपूर विधान सवाद छोड़ना पड़ेगा नहीं तो अपने आचरन में बदलाना पड़ेगा यह हम बताना चाहते हैं और प्रशासन से भी मैंने बात किया है कि यह प्रशासन के लिए करता है यह बहुत बड़ा खेद है इसलिए हमने एस्पी और ब्याजी से भी बात किया था और उसका परणाम था कि तुरत में यहाँ पर गतिविधी बढ़ाया था और आपके मादियर से भी हम प्रशासन को बताना चाहते हैं केवल थाना ही या पुलीस प्रशासन ही नहीं नवगच्या का एक मात्र ऐसा स्थान जहां साधी बिवाह मनाने का है संपूर्ण समधान होटल फुड प्लाजा के सोना ओपन मेरिस गाडन नवगच्या का सबसे सस्ता और सबसे उत्तम व्यवस्ता के साथ जहां उपलब्द है एसी नने सी कमरे, मंडप, बूफे काउंटर, हाईटी, डीजे फ्लोर, रोटेशन लाइट के साथ सभी आधोनिक व्यवस्ता आपके आईए आपका इंतजार है, होटल फुड प्लाजा के सोना मेरिस गाडन, जीरो माइल नवगच्या भागनपूर, संपर्क सुत्र 9661904817, 7992-499821 अब आपके सहर नवगच्या में पहली बार, फ्लैक्स बैननर प्रिंट हाथो हाथ पाए, फ्लैक्स प्रिंट, लाइट बोर्ड, रेडियम बोर्ड, नैम प्लेट, नमबर प्लेट, ग्रेनाइट मारवल पत्थर पर खुदाई के लिए संपर्ट करें, विनायक आट, गौशाला रोड, पुरानी गैस ओफिस के सामने, नवगचिया, मोबाईल, बहत्तर पंचानबी, आट सोथी, साथ सोथेहत्तर, तेराउबी, जीरो, तेतालीस, सरसट एक सोथेहत्तर